हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Prabhash Mishra पर। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने आया हूं बिहार में इंट्री बैन के बारे में। दोस्तों, इंट्री बैन आपको सुनकर बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य लगा होगा, लेकिन दोस्तों ये बात सच है, बिहार में बहुत जल्द आपको इंट्री बैन देखने को मिल सकता है। इसके रीजन्स मैं आपको बताऊंगा कि क्या होने वाला है बिहार में। दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका इस बारे में क्या मानना है। और दोस्तों, यदि आप आने वाले समय में ट्रैवल करने वाले हैं और आपको अपने ट्रेन की कैंसिलेशन की करंट स्थिति नहीं पता है तो आप सबसे पहले रेलवे से इन्फॉर्मेशन जरूर लें, क्योंकि बहुत सारी ट्रेनें कैंसिल चल रही हैं। यदि आपको वहां से कुछ भी डाउट आता है तो आप हमसे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और दोस्तों चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले चल क्या रहा है मैं वो आपको बताता हूँ। दोस्तों कल क्या हुआ, आंध्र प्रदेश संपर्क क्रांति से आठ व्यक्तियों को पकड़ा गया जो कि कोरोना पॉजिटिव थे। इसके अलावा दोस्तों दो व्यक्तियों को पकड़ा गया राजधानी एक्सप्रेस से जो कि कोरोना पॉजिटिव थे। इन दो व्यक्तियों को कैसे पकड़ा गया, ये व्यक्ति दुबई से लौटे थे और इन्हें कल क्वारंटाइन रहने की सलाह दी गई थी। दोस्तों क्वारंटाइन से मेरा मतलब है इन्हें घर में ही रहने की सलाह दी गई थी, लेकिन ये दोस्तों राजधानी एक्सप्रेस से ट्रैवल ट्रैवल कर रहे थे। लोगों ने इनके हाथ पर जो कलर क्वारंटाइन का निशान होता है उसे देखा और फिर वहाँ पे जो आरपीएफ थे और टीटी थे उनको सूचना दी और फिर जाके इन्हें ले जाया गया, तो हॉस्पिटल ले जाया गया, तो ये सभी पॉजिटिव थे और ये सभी में कोरोना वायरस को फैला रहे थे। दोस्तों ऐसे कर कर के टोटल बाईस यात्रियों को कल पकड़ा गया जो कि विभिन्न ट्रेनों में ट्रैवल कर रहे हैं और विभिन्न जगहों पर ट्रैवल कर रहे हैं। दोस्तों बिहार में अभी एक भी पॉजिटिव मरीज नहीं पकड़ा गया है कोरोना वायरस का। बिहार एकमात्र ऐसा राज्य बच गया है जिसमें कोई भी कोरोना पॉजिटिव नहीं है। तो दोस्तों और क्या चल रहा है, दोस्तों आपने देखा होगा कि मुंबई से शुक्रवार को लोकमान्य तिलक टर्मिनस पर इतने लोग जुट गए बिहार बिहार आने के लिए कि क्या किया रेलवे ने पूरे लोकमान्य तिलक टर्मिनस को ही बंद कर दिया। यानी कि वहाँ पे जितने लोग लोग थे सभी को बाहर निकाल दिया, वो बोल दिया गया कि ट्रेन कैंसिल है और फिर जाके लोगों को शांत कराया गया। मतलब लोग बिहार आने के लिए इतना मारामारी कर रहे हैं कि पूरे रेलवे स्टेशन को बंद करना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति आज से पहले कभी नहीं आई थी और ना तो मुझे लगता है कभी आएगी। और दोस्तों यहाँ पे यहाँ की जो सरकार है, बिहार की सरकार, उसे सबसे ज़्यादा डर क्या लग रहा है कि यदि कोई बाहरी व्यक्ति आते हैं और वो कोरोना पॉजिटिव होते हैं तो वह उसे पूरे बिहार में फैला देंगे, जिससे यहाँ पे भी महामारी फैल सकती है। इस कारण बिहार की सरकार भी बहुत ज़्यादा अलर्ट हो गई। और दोस्तों बिहार की सरकार ने रेलवे को स्ट्रिक्ट आदेश दिया है कि कोई भी व्यक्ति जो बिहार के किसी भी रेलवे स्टेशन पे उतरता है उसे रे-, रेलवे स्टेशन से तभी बाहर निकल निकालने दिया जाए जब तक उसे उसकी थर्मल स्क्रीनिंग ना हो जाए। दोस्तों इसके लिए रेलवे ने व्यवस्था भी की है और थर्मल स्क्रीनिंग मशीन बहुत सारे रेलवे स्टेशनों पर स्थापित किया और बहुत सारे रेलवे स्टेशनों पर काम कर चल रहा है, जिसकी तस्वीरें आपको अपनी स्क्रीन पर दिख भी रही होंगी।
और दोस्तों इस काम में रेलवे पुलिस के साथ साथ बिहार पुलिस भी पूरी तरीके से इन्वॉल्व है और बिहार पुलिस भी इस पर रिपोर्ट तैयार कर रही है कि कितने कोरोना पॉजिटिव मरीज रेलवे स्टेशनों पे पकड़े जाते हैं। और दोस्तों बिहार पुलिस की तैनाती हर छोटे बड़े रेलवे स्टेशन के बाहर कर दी गई है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति इस थर्मल स्क्रीनिंग से ना बचे। और दोस्तों मेरा भी आपसे आग्रह रहेगा, यदि आप रेलवे स्टेशन रेल से ट्रैवल करते हैं और बिहार आ रहे हैं तो थर्मल स्क्रीनिंग जरूर करवाएं, जिससे आप अपने खुद और अपने परिवार का और अपने समाज और अपने बिहार का भी कल्याण जरूर ही करेंगे। और थर्मल स्क्रीन से बचेंगे तो आप पे कई प्रकार के जुर्माने भी लगाए जा सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पे क्या होगा, जब बिहार बिहार पुलिस बिहार सरकार को रिपोर्ट देगी और उसमें कुछ यात्री भी मिल जाते हैं जो कोरोना पॉजिटिव पॉजिटिव थे और बिहार आए थे किसी अन्य स्टेट से, जैसे कि मुंबई मुंबई और पुणे और दिल्ली इत्यादि से, तो फिर क्या होगा कि रेलों को बंद कर दिया जाएगा, कि जो कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में आ रहा है। और यदि रेलें बंद हुई तो जो कोई भी व्यक्ति बिहार से कहीं और रहते हैं उन्हें बिहार में आने की अनुमति नहीं दी जाएगी, उन्हें वहीं पर रहना होगा जब तक यह महामारी खत्म नहीं हो जाती। तो दोस्तों यही सारी अपडेट थी मुझे जो मुझे आपको देनी थी। कैसी लगी आपको आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह का और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहे हमारे साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।